हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 6 मार्च को चित्रकला का पेपर है। यहाँ पे आप सभी को चित्रकला का जो संपूर्ण हल है आपको चित्र के माध्यम से बताने वाले हैं। आपको देखिए इस प्रकार से आपको चित्र भी बताएंगे कि आपको चित्र में किन बातों का ध्यान रखना है और चित्रों को कैसे आपको बोर्ड के एग्जाम में बनाना है। तो इस पेपर का संपूर्ण हल बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा और आप इस पेपर को हल करके आप 6 मार्च को, ठीक है, 6 मार्च को आप पेपर देने चले जाइएगा। 100% जो आज यहाँ पे आपको पेपर करा रहे हैं इसी पेपर में से मैक्सिमम सवाल आने वाला है, ठीक है। देखिए यहाँ ये 2024 का चित्रकला का एकदम एक प्रकार का वायरल पेपर आप समझ लीजिए, आप इसको स्किप मत कीजिएगा और जितने भी प्रश्न बताएंगे उन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको इस पेपर को हल करने के लिए आपको टोटल समय तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय रहेगा, ठीक है, और पूर्णांक रहेगा सत्तर नंबर का। प्रश्न पत्र को हल करने के लिए आपको पंद्रह मिनट जो होता है समय मिलता है कि पंद्रह मिनट तक आप इस प्रश्न पत्र को ध्यान से पढ़ लीजिए। देखिए आप जब भी चित्रकला का पेपर आपको प्रश्न पत्र मिले तो आप इसके जो सामान्य निर्देश होते हैं उन सामान्य निर्देश को आप जरूर ध्यान से पढ़िएगा, इसलिए कि सामान्य निर्देश के बारे में आप सभी को जानना सबसे ज़्यादा जरूरी है। इसलिए कि चित्रकला में जो होते हैं सभी पे जो क्वेश्चन होते हैं आप सभी क्वेश्चन को हल नहीं करना रहता है, उसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन को आपको छोड़ना रहता है, ठीक है। तो चित्रकला के जो आपके प्रश्न रहेंगे, मतलब जो निर्देश दिए जाते हैं यहाँ पे इसको पढ़ना अनिवार्य होता है। जैसे देखिए यहाँ पे निर्देश जो है, पहला निर्देश है कि मुख्य पृष्ठ तथा उसमें रखे प्रत्येक उत्तर पत्र के दाहिने कोने पर अपना अनुक्रमांक अंकों तथा शब्दों में साफ साफ लिखिए तथा केंद्र व्यवस्थापक की हस्ताक्षर युक्त मुहर प्रत्येक पत्र पर लगाएं और उन पर कक्ष निरीक्षक से भी हस्ताक्षर करवाएं। तो देखिए ये आपके जो एग्जामिनर रहेंगे वो आपके यहाँ पे आपका हस्ताक्षर एवं मुहर लगाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो प्रश्न नंबर जो अरे निर्देश जो सेकंड दिया है यहाँ पे देखिए कि आपका जो प्रश्न पत्र है आपका क, ख और ग तीन भागों में आपका ये प्रश्न पत्र जो रहेगा बटा है। यहाँ पे तीन खंडों को हल करना अनिवार्य है, इसलिए बोल रहे हैं कि इसके निर्देश को आप एक बार यहाँ पे समझ लीजिए, जिससे आपको बोर्ड के एग्जाम में इसके निर्देश में आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। देखिए खंड क में आपकी आलेखन कला रहेंगी, प्राविधिक कला है, जिसमें 20 बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, जिनमें से किसी एक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न को उत्तर के ओ एम आर सीट पर ही आपको देना है। यानी कि आपको प्राविधिक कला हो गया और आलेखन कला, इन दोनों में से ही किसी एक का ही आपको आंसर देना है, ठीक है। आपको बताएंगे कैसे आपको हल करना है।
देखिए अगला निर्देश जो है कि ओ एम आर सीट पर आप एक बार ओ एम आर सीट भर देते हैं तो उस पर आपको किसी प्रकार का कट या वाइटनर या इरेजर का प्रयोग आपको नहीं करना रहता, ये सभी आपको पहले से पता है। इंपॉर्टेंट निर्देश यहाँ पे देखिए, खंड ख के प्राकृतिक दृश्य चित्र अथवा आलेखन अथवा प्राविधिक कला में से केवल एक चित्र का एक चित्रण करना है, यानी एक का आपको सिर्फ आंसर बता देना है। जैसे यहाँ पे देखिए प्राकृतिक दृश्य हुआ, आलेखन हुआ, प्राविधिक, इन तीनों में से एक का ही आंसर देना रहेगा, ठीक है। अगला निर्देश है खंड ग में स्मृति चित्र के प्रश्न आपको हल करना अनिवार्य होता है, इसीलिए इसके निर्देश को पढ़ना सबसे ज़्यादा आपके लिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। चलिए सभी प्रश्नों को देखते हैं। देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है आपका खंड क, ठीक है। सभी प्रश्नों को हम आपको डिटेल में कराने वाले हैं ना, तो आप स्किप मत कीजिएगा वीडियो को। देखिए पहला है कि इस खंड में आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला के प्रत्येक 20 बहुविकल्पी प्रश्न, जिनमें से किसी एक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न को उत्तर के ओ एम आर सीट पर देना है, जो कि अभी आपको निर्देश में बताए हैं। आलेखन कला और प्राविधिक कला, इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर आपको देना रहेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए कि आपके द्वारा आलेखन अथवा प्राविधिक कला में से जिस भाग का चयन किया गया है उसे ही ओ एम आर सीट पर आपको अवश्य अंकित करना है। आपका आलेखन कला और प्राविधिक कला में से जो आप अंग उत्पन्न किए होंगे उसे ही ओ एम आर सीट जो रहता है उस पर आपको चयन करना रहता है। चलिए यहाँ से प्रारंभ होता है आपका आलेखन कला। आलेखन कला के सभी जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बता रहे हैं इसे आप एक जगह लिख लीजिए, ठीक है। और इस सबको प्रश्नों को एक दो बार जरूर पढ़ लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ निर्देश में दिया है कि निम्नलिखित प्रत्येक बहुविकल्पी प्रश्न के चार विकल्पों में से सही उत्तर का चयन करना है। पहला प्रश्न आपका है कि प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन सा होता है। आपका पहला प्रश्न यही है और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है कि प्राथमिक रंग अथवा मुख्य रंगों की टोटल संख्या देखिए तीन होता है। इसको याद रखिएगा, इन तीन रंगों की संख्या को देखिए लाल होता है, ठीक है, लाल होगा, इसके बाद नीला होगा और पीला होगा। इस रंग को आप याद रखिए, यानी कि लाल, नीला, पीला, ठीक है। तो ये आपके प्राथमिक रंग के अंतर्गत आ जाते हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए इसको याद कैसे रखेंगे तो आपको ट्रिक बता देते हैं। प्राथमिक रंग की याद करने का जो ट्रिक होता है पा नी ला, पा नीला, तो आप इसे पा नीला याद कर सकते हैं ट्रिक से। देखिए पा से हो जाएगा आपका पीला याद रखिएगा, ना नी से नीला याद रखिए, ला से लाल याद रखिएगा। जो ट्रिक आपका बन गया पानी ला, तो ये प्राथमिक रंग हो जाते हैं आपके। देखिए आपका अगला प्रश्न जो है कि गर्म रंग कौन सा है, तो यहाँ पे ऑप्शन दिया लाल, नीला, हरा और धानी। तो गर्म रंग की जिस जो गर्म रंग होता है उसे क्या कहते हैं, लाल रंग जो होता है गर्म रंग होता है। इसके साथ में यहाँ प्रश्न आपको बता देते हैं कि ठंडा रंग याद रखिएगा, ठंडा। तो ठंडा रंग के अंतर्गत आपका एक हरा आ जाता है, एक नीला आ जाता है, ठीक है। तो ये दोनों रंग जो होते हैं हरा और नीला आपके क्या होता है, ठंडा रंग के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो ला गर्म रंग लाल याद रखिएगा, ठंडा रंग हरा और नीला है। अगला देखिए तीसरा नंबर, मुख्य रंग कितने होते हैं? तो अभी आपको बताएं मुख्य रंगों की संख्या टोटल तीन है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए चौथा नंबर का, निम्नलिखित में से द्वितीय रंग कौन सा है? देखिए अभी आपको बताएंगे कि लाल, पीला और नीला ये क्या है, आपके प्राथमिक रंग के हैं। तो इसमें आपका जो शेष एक रंग बच रहा है ये द्वितीय रंग हो जाएगा। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि द्वितीय रंग कौन सा है, तो नारंगी है। अब यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा कि द्वितीय रंगों की टोटल संख्या कितना होता है, तो द्वितीय रंगों की संख्या टोटल तीन होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप पांचवा नंबर का कि तटस्थ रंग युग्म कौन सा होता है? तो तटस्थ रंग युग्म जो होता है काला और जो सफ़ेद होता है तटस्थ रंग युग्म कहलाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए छठा नंबर का क्वेश्चन कि ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं? तो ओस्टवाल्ड चक्र जो होता है उसमें टोटल आठ रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। इसके साथ में आप याद रखिएगा कि आपसे बार बार ये प्रश्न पूछता है कि सात रंग किसमें होता है, तो ये होता है आपका इंद्रधनुष में। किसमें होता है? इंद्रधनुष जो होता है उसमें कितने रंग होते हैं? तो सात रंग। ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं? तो आठ रंग होते हैं। अगला देखिए सातवां नंबर, सातवां नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सा पारदर्शी रंग है? आपको पारदर्शी रंग बताना है। देखिए पारदर्शी रंग जो होता है आपका वाटर कलर होता है, जिसे क्या कहते हैं, जल रंग भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? जल रंग भी कहते हैं। इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पारदर्शी जो रंग है कौन सा है, तो आपका वाटर कलर। वाटर कलर को क्या कहते हैं? जल रंग भी कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए आप आठवां नंबर का कि सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है? तो सफ़ेद का आप सभी को पता है कि सफ़ेद का विरोधी कौन सा रंग होता है, तो काला होता है। क्या होता है आपका? सफ़ेद का जो विरोधी रंग होता है काला होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, याद रखिएगा आप। अगला प्रश्न देखिए नौ नंबर का कि लाल में यदि पीला रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनता है? तो देखिए आपको बताते हैं यहाँ पे, देखिए लाल प्लस पीला, यदि लाल और पीला आपस में मिलाया जाता है तो आपका बनता है कौन सा रंग? नारंगी रंग बनता है। कौन सा? नारंगी रंग। तो लाल और पीला को मिलाने से कौन सा रंग बना आपका? नारंगी रंग। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है, इसे आप याद रखिएगा कि लाल और पीला को मिलाने से आपका नारंगी रंग बनता है। देखिए दस नंबर का आप निम्न में से कौन सा शीतल रंग है? तो देखिए शीतल रंग या ठंडा रंग, अभी आपको बताए हैं कि शीतल रंग कहे या ठंडा रंग कहे तो कौन सा रंग होता है? तो आपका हरा होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। इसके साथ में आपको क्या बताएं, लाल के बारे में बताएं कि लाल रंग के बारे में बताएं कि गर्म रंग होता है। तो शीतल रंग कौन सा है? हरा है। और लाल रंग क्या है? गर्म रंग है, ठीक है।
और लाल और पीला को आपस में भी मिलाएंगे तो कौन सा रंग बनेगा, तो आपका नारंगी रंग बनता है, ठीक है। और नारंगी रंग कौन सा होता है, ये नारंगी रंग द्वितीय रंग होता है। सभी प्रश्नों का आप यहाँ पर क्लियर कीजिए कि नारंगी रंग कौन सा है, तो नारंगी रंग जो होता है द्वितीय रंग होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए ग्यारह नंबर का, द्वितीय रंग कितने होते हैं, तो अभी आपको बताएं द्वितीय रंगों की संख्या तीन होता है। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए बारह नंबर का कि पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है। पीले का विरोधी रंग आपको बताना है कि पीला का विरोधी क्या होता है, तो पीले का विरोधी रंग आप याद रखिएगा कि नीला होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, पीला का विरोधी नीला। इसके साथ में आप याद रखिएगा सफ़ेद का विरोधी क्या होता है, तभी आपको बताएं कि सफ़ेद का विरोधी काला होता है। और हरा रंग कैसा रंग है, तो हरा रंग एक ठंडा रंग है, आपको बताए हैं, ठीक है। सभी प्रश्नों को आप क्लियर करते चलिए। अगला प्रश्न देखिए, कला शब्द निम्न में से किस भाषा का है, तो कला जो शब्द है आपका संस्कृति भाषा का शब्द है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। कला शब्द जो होता है संस्कृति भाषा का शब्द होता है। अगला देखिए चौदह नंबर का कि निम्न में से किस पेंसिल से खींची गई रेखाएं लाइन जो होती है हल्की बनती है ना, तो किस पेंसिल से खींचा गया जो लाइन होता है हल्का बनता है, तो उसे याद रखिएगा कि जितना हार्ड होता है, है उतनी हल्की रेखाएं बनती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, टू एच होगा। एच का मतलब होता है हार्ड, ठीक है। ये जितनी संख्या अधिक से अधिक होगा उतने उस पेंसिल से खींची गई रेखाएं क्या होती है आपकी हल्की होती है। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए पंद्रह नंबर का कि कमरे की छत हेतु कौन सा आलेखन उपयुक्त किया जाता है। इस प्रश्न को याद रखिएगा कि कमरे की जो छत होता है उसमें आपका जो आलेखन यूज होता है वो होता है केंद्रीय आलेखन। इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आप याद रखिएगा कि केंद्रीय आलेखन का जो प्रयोग होता है कमरे की छत हेतु किया जाता है। अगला देखिए सोलह नंबर का कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, तो अभी आपको बताया था कि इंद्रधनुष में टोटल सात रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही होगा। अगला देखिए सत्रह नंबर का कि फर्श के मध्य भाग हेतु कौन सा आलेखन सर्वाधिक उपयुक्त उपयुक्त होता है। देखिए आपके घर में जो फर्श होता है, फर्श पे देखे होंगे जब आपका कोई आकृति बनाया जाता है तो किस आकार में बनाया जाता है, तो वृत्त के आकार में बनाया जाता है। किस आकार में बनता है, देखे होंगे आप घर में जो फर्श होता है उस पर कोई आपका आकृति बनाया जाता है तो वृत्त के आकार में बनाया जाता है। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि फर्श के मध्य भाग हेतु कौन सा आलेखन उपयुक्त सर्वाधिक उपयुक्त है, तो क्या कौन सा है, तो वृत्ताकार है, ठीक है। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का कि कपड़े पर रंगाई या पेंटिंग हेतु कौन सा रंग सर्वाधिक उपयुक्त होता है ना। तो कपड़े पर रंग जो चढ़ाया जाता है तो वो कौन सा रंग सर्वाधिक उपयुक्त होता है, तो वो होता है आपका एक्रिलिक रंग। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, एक्रिलिक रंग, ठीक है। अगला देखिए उन्नीस नंबर का कि सलेटी रंग किन रंगों का मिश्रण होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि जो सलेटी रंग होता है यह किन दो रंगों का मिश्रण होता है। तो सलेटी जो रंग होता है काला और सफ़ेद का मिश्रण होता है। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसके साथ में याद रखिएगा काला का विरोधी रंग सफ़ेद या सफ़ेद का विरोधी रंग काला होता है। ठीक है, ये भी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम बहुत पूछा जाता है। अगला देखिए बीस नंबर का, निम्न में से किस पेंसिल से खींची गई लाइन गहरी होती है। देखिए गहरी लाइन जब खींचना होगा तो कौन सी पेंसिल प्रयोग करेंगे, तो आप प्रयोग कीजिएगा H B. H B pencil से आपकी गहरी लाइन खींची जाती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ आपका आलेखन कला से संबंधित जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपको बताएं, इन सभी प्रश्नों को आप याद कर लीजिएगा। देखिए इसके अलावा आपको अथवा में देता है, अथवा में जो देता है तो आप चाहे पहले वाला प्रश्न जो कराएं उसको कीजिएगा या प्राविधिक कला वाला जो है प्रश्न ये आ रहा है तो इस प्रश्न को कर सकते हैं। चलिए सभी प्रश्नों को आप सभी को बता देते हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या है कि किसी त्रिभुज के क्षेत्रफल का सही सूत्र होता है। त्रिभुज के क्षेत्रफल का सही सूत्र क्या होता है, एक बटा के दो आधार गुणे ऊंचाई होता है। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए दूसरा नंबर का कि किसी आयत की दो संलग्न भुजाओं के मध्य कोण होता है। ठीक है, देखिए आयत बना लीजिए इस तरह, आयत की दो संलग्न भुजा, जैसे एक भुजा ये है और एक भुजा ये, इन दोनों के बीच कितने अंश का कोण बनता है, तो नब्बे अंश का हमेशा बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला तीसरा नंबर का देखिए, त्रिज्या आर वाले वृत्त का व्यास होता है। तो आप सभी को पता है कि व्यास जो होता है त्रिज्या का क्या होता है, दुगुना होता है। त्रिज्या का क्या होता है, दुगुना, ये सभी आपको तो पता होगा। दो गुणे त्रिज्या कितना दिया, आर दिया है, तो कुल मिला क्या हो जाएगा, टू आर हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए चौथा नंबर का कि एक किलोमीटर में कितने हेक्टोमीटर होता है। आपको बताना है कि जो एक किलोमीटर होता है उसमें कितने हेक्टोमीटर होता है। तो एक किलोमीटर में जो हेक्टोमीटर की जो संख्या होती है वो दस होता है। तो कितना होता है, तो एक किलोमीटर में कितने हेक्टोमीटर होता है, तो दस हेक्टोमीटर होता है। तो एक किलोमीटर में आप याद रखिएगा कि दस हेक्टोमीटर होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए पांचवा नंबर का देखिए कि एक डेकामीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं ना, यानी एक डेकामीटर जो होता है उसमें कितने डेसीमीटर होते हैं। तो आप याद रखिएगा कि एक डेकामीटर में सौ डेसीमीटर होते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा बृहत कोण नहीं है। देखिए बृहत कोण का मतलब होता है कि एक सौ अस्सी अंश से जो बड़ा कोण होता है, एक सौ अस्सी अंश से बड़ा कोण जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, बृहत कोण कहते हैं। तो देखिए एक सौ अस्सी अंश से बड़ा दो सौ अंश है, दो सौ सत्तर है, दो सौ पचास है। यहाँ पे पूछा है नहीं है, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा कि बृहत कोण जो होता है एक सौ अस्सी अंश वाला नहीं है। एक सौ अस्सी अंश का जो कोण होता है इसे ऋजुरेखीय कोण बोलते हैं। कौन सा कोण बोलते हैं, ऋजु रेखीय कोण। इसे क्या बोला जाता है? 180 अंश को ऋजु रेखीय कोण बोला जाता है। अगला प्रश्न देखिए सातवां नंबर का, कि किसी वृत्त के केंद्र सबसे बड़े जीवा को बांटता है। देखिए जैसे ये आपका क्या है, वृत्त है, ये इसका केंद्र है, इसकी सबसे बड़ी जीवा क्या होती है, व्यास होता है। तो इसको कितने बराबर भाग में बांटता है, दो समान बराबर भागों में बांटता है। ये और ये दोनों भाग आपस में बराबर होता है, तो दो समान भागों में ये बांटता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए आठवां नंबर का, कि वृत्त के बाहरी किसी बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु पर वृत्त की त्रिज्या के साथ कितना कोण बनाता है। देखिए ये आपको कई बार बताएं, ये वृत्त होता है, ये आपका केंद्र हुआ, ये आपका क्या हो गया, त्रिज्या हो गया, और यहाँ से एक स्पर्श रेखा खींचा जा रहा है। तो यहाँ पे कितने अंश का कोण बनता है, हमेशा सदैव नब्बे अंश का कोण बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए नौ नंबर का, कि किसी त्रिभुज के बहिष्कोणों का योग होता है। तो देखिए यहाँ पे याद रखिएगा जो बहिष्कोण होता है किसी त्रिभुज का, जैसे आपका ये त्रिभुज होता है, ध्यान दीजिएगा, त्रिभुज का मतलब जब इस रेखा को आगे बढ़ाएंगे तो ये बहिष्कोण होता है, इसी तरह इसको बढ़ाएंगे तो ये बहिष्कोण हो जाएगा, और इसी तरह इसको बढ़ाएंगे तो ये बहिष्कोण, इसका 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 योग कितना होता है, तो आप याद रखिएगा कि बहिष्कोणों का योग 360 अंश होता है। 360 अंश को में कह रहा है कि कितने समकोण होते हैं, तो कितने समकोण होते हैं, तो इसमें 360 में आप 90 का भाग दे दीजिएगा। देखिए जीरो से जीरो, नौ चौका छत्तीस, कितने समकोण हुए, चार। समकोण का मतलब होता है नब्बे अंश, तो इसमें कितने समकोण आ रहे हैं, चार। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि किसी त्रिभुज के बहिष्कोण का योग चार समकोण के बराबर होता है। अगला देखिए प्रश्न दसवां नंबर का, सात सेंटीमीटर त्रिज्या के किसी वृत्त का क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में होगा। देखिए आप यहाँ पे क्षेत्रफल पूछा है वृत्त का, तो वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला पाई आर स्क्वायर होता है। यहाँ पाई रखिए, आर के जगह कितना दिया सात, सात का स्क्वायर, इसका मतलब क्या हुआ पाई गुणे सात गुणे सात, यानी देखिए पाई गुणे सात गुणे सात कहाँ पे दिया था, देखिए सात गुणे सात गुणे पाई, बी वाला ऑप्शन सही है, यानी सात गुणे सात पाई। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए ग्यारह नंबर का, यदि किसी वर्ग की भुजा की लंबाई यक्स हो तो विकर्ण होगा। देखिए ये आपका क्या है, वर्ग है, वर्ग के चारों भुजाएं बराबर होता है, ये होता है विकर्ण। इसकी भुजा ये यक्स है, यक्स है, तो ये आप क्या निकाल सकते हैं, पाइथागोरस प्रमेय से निकाल सकते हैं। ये कितना होता है आपका, करड़ी में दो यक्स। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लीजिएगा इसको, ठीक है। अब देखिए अगला कि निम्न कोणों में से कौन सी अधिक कोण है। अधिक कोण का मतलब क्या होता है, वह कोण जिसका मान 90 अंश से बड़ा हो, ठीक है, 90 अंश से बड़ा हो लेकिन 180 अंश से छोटा हो।
ठीक है, या नब्बे अंश से बड़ा एक सौ अस्सी अंश से छोटा जो कोण होता है उसे बोलते हैं अधिक कोण। तो इसमें देखिए नब्बे अंश से बड़ा क्या है, तो देखिए नब्बे अंश से छोटा तो ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। तीन सौ दो देखेंगे तो एक सौ अस्सी अंश से बड़ा है तो ये भी नहीं होगा। कौन सा होगा? सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए तेरह नंबर का कि एक किलोमीटर एक मीटर का कौन सा भाग होता है। तो देखिए एक मिलीमीटर जो होता है एक मीटर का कौन सा भाग होता है, तो आपको देखिए बता देते हैं कि एक मीटर बराबर जो होता है दस माइनस तीन मिलीमीटर होता है, दस माइनस तीन मिलीमीटर। ठीक है, इस तरह देखिए दस माइनस तीन। अब इसको पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक बटा के ये दस माइनस तीन इधर आ जाएगा। मतलब सीधा सीधा समझिए कि दस माइनस तीन मिलीमीटर है तो यहाँ पे मिलीमीटर को पूछ रहा है कि मीटर के रूप में कितने के बराबर भाग होता है, तो कितना दस पे तीन का मतलब हज़ार होता है, तो कितने भाग के बराबर होगा, एक हजारवां भाग के बराबर होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए, किसी चतुर्भुज के सभी आंतरिक कोणों का योग होता है। ठीक है, तो चतुर्भुज के सभी आंतरिक कोणों का योग कितना होता है, तीन सौ साठ अंश। और कितने समकोण में बटा होता है, तभी बताएं कि चार समकोण के बराबर होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए, एक ही आधार और समान ऊंचाई पर बने त्रिभुज और आयत के क्षेत्रफल में सही अनुपात होता है। यानी कि कहने का मतलब है कि ये आपका क्या है, एक आयत है और इसी आधार पर ये आपका क्या बना है, त्रिभुज बना है। जो त्रिभुज होता है इसका क्षेत्रफल जो होता है आपके आयत का क्षेत्रफल का दुगुना होता है। इसका मतलब हुआ कि त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है और आयत का क्षेत्रफल का अनुपात कितना होता है, एक अनुपात दो, यानी एक भाग आपका त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा तो दो भाग आप किसका होगा, आयत का क्षेत्रफल होगा। इसे अनुपात में लिखेंगे, एक अनुपात दो लिखेंगे। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सोलह नंबर का कि निम्न आकृतियों में से कौन सा चतुर्भुज नहीं है, यानी समचतुर्भुज आपको बताना है। समचतुर्भुज का मतलब होता है कि जिसकी चारों भुजाएं आपस में बराबर होती है। ऑप्शन देखिए ए ए ए मतलब चारों भुजाएं बराबर है, तो इसका मतलब ये समचतुर्भुज है। बी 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 सभी भुजाएं बराबर है तो ये भी समचतुर्भुज है। यहाँ पे देखिए सी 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 सभी भुजाएं बराबर है, लेकिन यहाँ पे देखिए वाई वाई दिया, यक्स यक्स मतलब अलग अलग दे दिया, इसका मतलब ये क्या है, आपका आयत है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि समचतुर्भुज नहीं है, तो समचतुर्भुज आपका बी वाला ऑप्शन जो है ये समचतुर्भुज नहीं है। अगला देखिए सत्रह नंबर का कि निम्न आकृतियों में से कौन सी रेखा अ ब का लंब समद्विभाजक है। लंब समद्विभाजक का मतलब होता है उसे दो बड़ा भाग में बांटे। देखिए एक अनुपात तीन में बांट रहा है तो ये तो होगा नहीं, दो अनुपात एक में बांट रहा है जबकि दो अनुपात तीन में तो ये भी नहीं होगा। ये बराबर बराबर भाग में कहाँ बांट रहा है, एक अनुपात एक मतलब बराबर भाग में बांट रहा है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला देखिए अट्ठारह नंबर का कि निम्न में से कौन सा आकार या गति वृत्तकार नहीं है, वृत्त के आकार में ये नहीं, आपको ये बताना है। जैसे गतिमान विद्युत पंखा, जब आपके घर में पंखा घूमता है तो एक वृत्त के आकार में घूमता है। साइकिल का पहिया घूमेगा तो वृत्त के आकार में घूमता है। काला नेत्र गोलक जो होता है ये भी वृत्त के आकार में होता है। लेकिन नल से गिरता हुआ पानी क्या वृत्त के रूप में होता है? नहीं। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए उन्नीस नंबर का कि एक हेक्टोमीटर में कितने मीटर होते हैं, यानी आपको एक हेक्टोमीटर में बताना है कि कितने मीटर होते हैं, ठीक है। तो एक हेक्टोमीटर में याद रखिएगा आपका मीटर पूछे तो सौ मीटर के बराबर होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए बीस नंबर का कि किसी घड़ी में छोटी सुई पाँच पर हो और बड़ी सुई बारह पर हो तो इन दोनों सुइयों के बीच बनने वाले कोण कौन सा होगा। जैसे देखिए ये आपका क्या है, घड़ी मान लीजिए, ठीक है, यहाँ पे आपका बारह है, यहाँ पे छः है, मान लीजिए ये बारह है, ये छः है, यहाँ पे तीन, यहाँ पे नौ, ठीक है, यहाँ पे एक हो जाएगा, यहाँ पे दो और यहाँ पे मान लीजिए आपका कितना हो जाएगा चार और यहाँ पे पाँच। तो देखिए आपका छोटी वाली सुई कह रहा है कहाँ पे हो, पाँच पे, और बड़ी वाली सुई को कह रहा है बारह पे। ये पूछ रहा है कितने अंश का कोण बनेगा। ये देख लीजिए आपका यहाँ से मिलाएंगे तो ये तो पूरे नब्बे अंश का हो जाएगा, और नब्बे अंश से क्या हो रहा है, ये अधिक हो रहा है। तो नब्बे अंश से जो अधिक हो लेकिन एक सौ अस्सी अंश से छोटा हो तो कौन सा कोण कहलाता है। तो अभी आपको बताया है कि उस कोण को अधिक कोण कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए खंड ब है और खंड ख है। खंड ख के प्राकृतिक दृश्य चित्र अथवा आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला में से केवल एक ही चित्र करना है, यानी एक ही चित्र। जैसे आपको प्राकृतिक दृश्य बना रहे हैं तो इन दोनों प्रश्नों को छोड़ दीजिएगा, या आलेखन बना रहे हैं तो आप दोनों को छोड़ दीजिए, प्राविधिक यानी अथवा मतलब होता है कि इन तीनों प्रश्नों में से प्राकृतिक दृश्य हुआ, आलेखन हुआ, प्राविधिक कला, इन तीनों में से सिर्फ एक ही प्रश्न करना रहता है आपको, ठीक है। और ये जो प्रश्न रहता है आपका तीस नंबर का रहता है, ठीक है। देखिए प्राकृतिक दृश्य चित्रण में आपको सभी प्रश्न कराएंगे, बस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। देखिए इक्कीस नंबर का दिए गए ड्राइंग शीट पर पच्चीस गुणे बाईस सेंटीमीटर के आयत में एक ग्रामीण दृश्य चित्रण कीजिए, जिसमें सिर पर कटरी रख पर रख कर घर की ओर जाती हुई ग्राम बाला, झोपड़ी और घास चरती गाय तथा आकाश में उड़ते कुल पक्षी हो, कुछ पक्षी हो, ठीक है। यहाँ चित्र में वाटर कलर या पेस्टल रंगों का प्रयोग करना है। चित्रांकन करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान भी रखना है। क्या ध्यान रखना है, यहाँ पे देखिए आपका नंबर भी इस पर डिवाइड है। यदि सही संरचना में परिप्रेक्ष्य करते हैं तो उस पर दस नंबर आपको मिलेगा। इसके अलावा सही संयोजन आप रंगों को करते हैं तो उस पर पाँच नंबर, सुसंगत रंगों का प्रयोग करते हैं तो दस नंबर, आकर्षण एवं सामान्य प्रभाव उसका रहेगा चित्र का तो उस पर पाँच नंबर। तो टोटली कितने नंबर का रहता है, तीस नंबर का एक क्वेश्चन रहता है। तो चलिए आपको इस प्रश्न का आपको चित्र बना दिखाते हैं और बोर्ड के एग्जाम में कैसे चित्र बनाएंगे उस पर चर्चा करते हैं।
तो देखिए यहाँ पे गठरी रखी हुई घर की ओर जाती हुई ग्राम बालिया बाला हो और झोपड़ी आपका बनाना बना होना चाहिए, घास चरती हुई गाय होना चाहिए, आकाश में उड़ती हुई कुछ पक्षियां भी होना चाहिए उस चित्रण में, ठीक है। देखिए 22 गुणे यहाँ पे 25 लिखा है, यहाँ पे इसकी लंबाई 25 लेना रहता है और 22 क्या लेना रहता है उसकी चौड़ाई। तो देखिए इसमें जैसे ये आपके सामने चित्र है, ठीक है, जो कहा है वही एकदम सेम टू सेम चित्र है। आपको क्या करना रहेगा, जैसे ये लंबाई है तो ये आपको 25 होना चाहिए और इसकी ये जो चौड़ाई है कितना होना चाहिए, 22 सेंटीमीटर का होना चाहिए। देखिए एक बाला है गठरी लेके क्या कर रही है, झोपड़ी की ओर जा रही है, तो आपको ऐसे ही दिखाना है झोपड़ी की ओर जाते हुए। यहाँ पे आप गाय बना दीजिएगा, ठीक है, और इसको चरते हुए दिखा सकते हैं। और आकाश में उड़ती हुई कुछ पक्षियाँ इस तरह है, ठीक है, और सूर्योदय है, यहाँ पे आपका क्या है, घास है। तो इस प्रकार से आपको क्या करना रहेगा, चित्र बनाना रहेगा। चित्र बना के आपको क्या करना रहेगा कि सुसंगत रंगों का, जैसे आप बताइए कि जो घास होगा कैसे रंग में होगा, हरा रंग का होगा तो आप हरे रंग का यहाँ प्रयोग कीजिएगा। सूर्य जब उगेगा तो उसके चारों ओर पीलापन हल्का हल्का होता है तो हल्का हल्का पीलापन दिखा दीजिएगा। और सूर्य का ऊपर वाला भाग रेड कलर में होता है, रेड कलर दिखा दीजिएगा। और यहाँ पे आप पक्षियाँ, कुछ पक्षियाँ उड़ते हुए आप दिखाना रहता है। और बगल में चाहे तो आप देखिए गाय जो होता है सफ़ेद कलर का होता है तो आप इसका हल्का सफ़ेद कलर यहाँ पे भरिएगा, ठीक है। इन रंगों का थोड़ा बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, तभी आपको पूरे के पूरे नंबर इस पर तीस नंबर मिलेगा। देखिए महिला बनाइएगा, महिला बना के या बालिका बना सकते हैं, उस पर आप क्या बना सकते हैं, गठरी बना सकते हैं। गठरी बनाने के बाद इसमें आप सुसंगत जैसे कपड़ा, आप उसको जैसा कपड़ा पहना पहनाना हो उस कपड़े पर रंग आप अच्छे सुंदर अच्छे डिजाइन बनाइएगा। और इधर आप एक झोपड़ी दिखा दीजिएगा कि ये झोपड़ी बना हुआ है, महिला इधर झोपड़ी की ओर आ रही है। तो इस प्रकार से आपको सुंदर एवं स्वच्छ आपको चित्र बोर्ड के एग्जाम में बनाएंगे, तभी जाके आपको पूरे इस पर तीस नंबर, तीस में तीस नंबर आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये तो आपको प्राकृतिक दृश्य से संबंधित चित्र, आपको ये चित्र समझ में आ गया होगा कि कैसे रंगों का प्रयोग करना है और पेस्ट कौन से रंगों का प्रयोग करना है, कहाँ पे कौन सा रंग होगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। तो जिस प्रकार से बताएं आप उस प्रकार से चित्र को बोर्ड के एग्जाम बनाइएगा, या अथवा में देखिए दिया है, उस प्रश्न का आंसर नहीं रहा तो आपको अथवा में भी दिया है। आलेखन में देखिए, आलेखन में क्या है कि ये भी आपका तीस नंबर का ही रहता है, ठीक है। दिए गए ड्राइंग शीट पर 20 गुणे सोलह सेंटीमीटर, मतलब 20 लंबाई होना चाहिए और चौड़ाई 16 सेंटीमीटर होना चाहिए। और आयत में मेज पोश के लिए इकाई वाला आलेखन बनाइए जिसमें किसी एक भारतीय फूल पत्ती वाले कलियों का आकर्षक संयोजन हो और रंगयोजन उत्तम हो। आलेखन में कम से कम तीन उत्तम रंगों का प्रयोग भी आपको करना रहता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आलेखन में किन निम्न बिंदुओं पर विशेष आपको ध्यान देना रहेगा। इकाई की मौलिकता होना चाहिए, लयात्मक रेखांकन होना चाहिए, उत्तम रंग संगति और आकर्षण एवं सामान्य प्रभाव होना चाहिए। तो टोटल इस पर तीस नंबर मिलेगा। चलिए आपको चित्र दिखाते हैं कि आप कैसे बनाएंगे। देखिए इस प्रकार से आप क्या कीजिएगा कि भारतीय पुष्प बनाए, जैसे कमल क्या है, भारतीय पुष्प है, तो इस प्रकार से आप कमल बना सकते हैं। और यहाँ पे आप एक तितली बना सकते हैं, नहीं भी बनाकर चलेगा, लेकिन बना देंगे तो ये और सुंदर लगेगा। अब यहाँ पे देखिए जो आपका दिया था इसमें बीस गुणे सोलह, तो बीस ये इसकी लंबाई लीजिएगा आप, और सोलह इसके क्या लीजिएगा, चौड़ाई लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या कीजिएगा, स्वच्छ एवं सुंदर रंगों का प्रयोग करते हुए कलियां निकाल दीजिएगा। जैसे देखिए यहाँ पे ये सब कलियां लिखा है, निकला है, शाखाएं हैं, और यहाँ पे क्या है आपका ये कमल का फूल है, ठीक है। अब यहाँ पे रंगों का सुसंगत प्रयोग करना है। जैसे देखिए आप कमल के फूल का हल्का गुलाबी रंग का कर दिया, ये पीला कलर, यहाँ पे तितली के देखिए कितने सुंदर रंग बनाया गया है। तो इसको जैसे दिखा रहे हैं इस प्रकार से इस चित्रों को आप तैयार कर लीजिए, चाहे आप प्राकृतिक दृश्य कीजिएगा, चाहे आलेखन वाला जो ये प्रश्न है आपके सामने, आलेखन कला कीजिएगा। बस यहाँ पे रंगों का, रंगों को भरते समय ध्यान दीजिएगा। पहले क्या कीजिएगा, आप पहले पेंसिल से आप इन जो का फूल रहेगा, आप भारतीय फूल को बना लीजिएगा। बनाने के बाद तब जाके रंगों को अच्छे और सुंदर रंगों का प्रयोग करते हुए आप इसको पूरा डिज़ाइन में भर दीजिएगा, ठीक है। तो आपको ये जैसे ही बनाया गया इस प्रकार से यदि आप बना देते हैं तो आपको पूरे के पूरे नंबर आपको मिलेगा, एक नंबर भी एग्जामिनर नहीं काटेगा। देख सकते हैं कितना सुंदर है ये। इस प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में आपको बनाना रहेगा, ठीक है। देखिए आपका अगला प्रश्न है कि प्राविधिक कला से संबंधित, ठीक है, ये भी आपका अथवा में, चाहे वो दो प्रश्न आ रहा हो तो कीजिएगा या अन्यथा इसको करना है। निर्देश में दिया है कि निम्नलिखित पांच प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए, सभी प्रश्नों के अंक समान है। अगला निर्देश, रचना में निर्दिष्ट रेखाएं अभिष्ट रेखाएं स्पष्ट होना चाहिए। रचना में रचनात्मक रेखाएं न मिटाएं, यानी आपको एक बार खींचने के बाद बार बार आपको मिटाना नहीं रहता है। पूरा रफ कार्य श्वेत फुल स्केप पेपर पर करें और इसे भी अपने उत्तर पत्र के साथ संलग्न करें, ठीक है। जो रफ कार्य करेंगे उसको भी आपको क्या करना रहेगा, आपको एग्जामिनर को दे देना रहेगा। अगला देखिए, दो समा, पहला प्रश्न इसमें है और ये आपका प्रत्येक प्रश्न 10-10 नंबर का रहता है। पांच प्रश्न में से आपको तीन प्रश्न ही करना रहेगा, प्रत्येक आपका 10 नंबर का रहेगा। इस प्रकार से ये भी आपका 30 नंबर का प्रश्न रहता है। दो असमान वृत्त हैं जिनकी त्रिज्याएं क्रमशः तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, जिनके केंद्रों के बीच की दूरी चार सेंटीमीटर है। इन वृत्तों पर उभयनिष्ठ सीधी स्पर्श रेखा खींचना रहता है। ये आपके दस नंबर के रहते हैं। अगला प्रश्न देख लीजिए, आधार अ ब बराबर सात सेंटीमीटर रेखा पर एक समद्विबाहु त्रिभुज अ ब स की रचना कीजिए जिसकी ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर हो। इसके आगे आप प्रश्न को देख ले सकते हैं कि दस सेंटीमीटर व्यास के अर्धवृत्त का अर्धवृत्त में सुंदर ज्यामिति आलेखन की रचना आपको करना रहता है। इसके अलावा प्रश्न आपका है कि एक छः सेंटीमीटर भुजा वाले षष्ठभुज की रचना करना है।
त्रिभुज अ ब स में अ ब बराबर सात सेंटीमीटर, ब स बराबर छः सेंटीमीटर और अ स बराबर पाँच सेंटीमीटर के परिवृत्त की रचना करना रहता है। तो इस प्रकार से ये टोटल कितने पाँच प्रश्न रहते हैं, पाँच में से तीन आपको करना रहता है। सभी प्रश्न बता दी, इन सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे खंड ग जो है ये सभी को अनिवार्य होता है। खंड ग के भी जो प्रश्न होते हैं ये स्मृति चित्रण है, ठीक है। ये आपका 20 नंबर का रहता है। आपका देखिए यहाँ पे खुद लिखा है 22 नंबर का कि इस प्रश्न के दो भाग हैं, क और ख। क का करेंगे तो आपको 10 नंबर मिलेगा, ख का करेंगे तो आपको 10 नंबर मिलता है। दोनों ही भागों के चित्र बनाना अनिवार्य है। देखिए यहाँ पे 10 और 10 यानी 20 नंबर का ये प्रश्न आपका है। अब देखिए यहाँ से आपका क का जो प्रश्न है, प्रश्न को ध्यान से समझ लीजिए। बोर्ड में आप, बोर्ड के एग्जाम में आपको किसी से पूछने की जरूरत ना पड़े यदि आप यहाँ पे समझ लेते हैं तो। निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्र पेंसिल से बनाइए। चित्र की नाप 15 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार, चार को प्रश्न चित्र दिया है, चार में से सिर्फ केवल व केवल एक ही बनाना रहता है, वो अभी बनाना है आपको कितने सेंटीमीटर का, 15 सेंटीमीटर होना चाहिए। देखिए पहला प्रश्न है आपका कि पत्तियों सहित अमरूद बनाइए या प्लेटों में रखा हुआ टमाटर बना दीजिए, पपीता या पत्तियों सहित बैगन बनाइए। इन चारों प्रश्नों में से एक प्रश्न आप यदि करते हैं तो उस पर टोटल 10 नंबर आपको मिलते हैं। देखिए एक चित्र आपको दिखा देते हैं पपीता, ठीक है। देखिए पपीता को बनाएगा, बनाना रहेगा तो कैसे बनाएगा, तो इस प्रकार से आप बनाइएगा और पेंसिल से इसमें इस प्रकार से ऐसे रहता ना, एच बी पेंसिल से इस प्रकार से इसको आप खींच लीजिएगा और सुंदर बना दीजिएगा पपीता। इस प्रकार से आपको पपीता का बनाना रहेगा, ठीक है। देख लीजिए आप चित्र और देखिए कैसे बनाया गया है। तो इस प्रकार से आप थोड़ा सा इसका प्रैक्टिस कर लीजिए पपीता बनाने का और ये बना देंगे आपको 10 नंबर आपको फ्री का मिल जाएगा। बस आपको क्या करना है कि इसकी जो ये ऊंचाई लेना 15 सेंटीमीटर के अंतर्गत आपको बनाना रहेगा, ठीक है। ये 15 सेंटीमीटर जब लिखा है तो 15 सेंटीमीटर से अधिक ले लीजिएगा, लेकिन 15 सेंटीमीटर से कम इसको मत बनाइएगा। 15 सेंटीमीटर से अधिक बना सकते हैं ना, लेकिन 15 सेंटीमीटर से कम मत बनाइएगा। तो इस प्रकार से आप पपीता बना सकते हैं। देखिए चाहे आप बोर्ड के एग्जाम में अमरूद भी बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये अमरूद का चित्र है, तो देखिए कैसे बनाया गया है, ठीक है। इस प्रकार से आप बनाइएगा और पेंसिल से देखिए यहाँ पे सिर्फ पेंसिल के, यहाँ पे आपको किसी प्रकार का रंग का प्रयोग नहीं करना है, ठीक है। आपको सिर्फ केवल व केवल पेंसिल का ही प्रयोग करना रहता है। और यहाँ से आप क्या करेंगे, पत्ती यहाँ से बना लीजिएगा, ठीक है। एक दो पत्ती इधर निकाल के दिखा दीजिएगा और यहाँ पे भूल के भी आप किसी प्रकार के रंग का प्रयोग मत कीजिएगा। यहाँ से सब जो यहाँ पे गाढ़ापन करना है आपको एच बी पेंसिल से आप यहाँ पे गाढ़ापन इस तरह इस तरह कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप चाहे तो अमरूद का भी चित्र बना सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप सभी को पत्तियों सहित अमरूद हुआ, पपीता हुआ, आप सभी को बताएं। इसके साथ पत्तियों सहित बैगन बना सकते हैं, प्लेट एवं प्लेट में रखा हुआ टमाटर बना सकते हैं। तो इस प्रकार से आप क्या कीजिएगा, इन सभी चित्रों का प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से ये करेंगे तो आपको 10 नंबर मिलेगा, ठीक है। इस जो बताएं आपको ये यदि बनाते हैं तो 10 नंबर। अगला प्रश्न ख है, निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्र पेंसिल से बनाना है, यानी कि सिर्फ पेंसिल का ही प्रयोग आपको करना है। आप इस चीज़ को जानते रहिए। जैसे देखिए कप और प्लेट बनाते हैं तो 10 नंबर मिलेगा। सुराही ग्लास सहित या लालटेन बना दीजिए या खुला किताब बना दीजिए। तीन चारों प्रश्नों में से सिर्फ एक ही आपको चित्र बनाना रहेगा। और देखिए यहाँ पे जो नीचे लिखा है कि चित्र में निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान दीजिए, यानी रेखा सहिष्णु होना चाहिए, आकृति अनुरूप, मैंने सुंदर बनाना है, कहने का मतलब बस ये है। आपको ये 10 नंबर का रहता है। देखिए आपके सामने खुला किताब है, इस प्रकार से खुला किताब आप बना सकते हैं, सिर्फ पेंसिल का ही प्रयोग कीजिएगा। देखिए कैसे बनाया गया है खुला किताब, तो इस प्रकार से आप इस चित्र को देख लीजिए और इस प्रकार से इसका प्रैक्टिस कर लीजिए खुला किताब का, ठीक है। तो देखिए ये खुला किताब देखिए आपके पेपर में कितना पूछा गया, हर साल ये पूछा जाता है। तो खुला किताब हो गया, जितने भी चित्र बता रहे हैं उन सभी चित्रों को आप जरूर प्रैक्टिस कर लीजिए। देखिए आपको कप प्लेट भी बनाना रहता है पेपर में, तो आप कप प्लेट का इस तरह प्रैक्टिस कर लीजिए। देखिए कैसे बनाया गया, सिर्फ पेंसिल का यहाँ पे आप हल्का सा फूल पत्ती वाला आप बना सकते हैं, इसलिए कि आप देखे होंगे कप पे आपको क्या रहता है, फूल पर रहता है, तो हल्का सा फूल पत्ती भी बना सकते हैं। और देखिए आप पेंसिल का प्रयोग करते हुए इसको सुंदर एवं स्वच्छ बनाइएगा। इस प्रकार से यदि बनाते हैं तो पूरा 10 नंबर आपको मिलता है। तो जो आकृतियाँ आपको दिखा रहे हैं इन आकृतियों का आप जरूर प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सभी जितने भी हैं आपके इंपॉर्टेंट प्रश्न ही हैं। तो देखिए यहाँ पे जितने भी इम्पोर्टेंट आपके थे सभी बताएं आपको, इन सभी आकृतियों को 15 सेंटीमीटर के अंतर्गत में बनाइएगा। तो जितना भी इस पेपर में आपका एक प्रकार का वायरल जो पेपर आप सभी को बताए हैं, जितने भी क्वेश्चन थे आप सभी को डिटेल में हल कराए हैं, सभी क्वेश्चनों को देख के आप जरूर इसका प्रैक्टिस कर लीजिए। इसको एक बार और बता देते हैं कि जो इसके निर्देश दिए रहते हैं उस निर्देश को आप पहले से जानते रहिए, इसलिए कि निर्देश जो दिया रहता है उस निर्देश को पढ़ते हुए आपको सभी प्रश्न करना रहता है। तो उसमें से मैक्सिमम जो प्रश्न रहता है आपको बोर्ड के एग्जाम में छोड़ना रहता है। इसीलिए कला के जो निर्देश होंगे इस कला के निर्देश को आप जरूर जानते रहें, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।